हलो एव्रिवन हम क्लास सेवन्थ साइन्स एन्सियाटी को स्टेडि कर रहे हैं और आज के इस वीडियो में हम इस बुक का चैप्टर नवर 14 जिसका टाइटल है विद्दुधारा और इसके प्रभाव इसके बारे में डिस्कुस करेंगी तो चलो स्टार्ट करते हैं सबसे पह परिपत को व्यू करो तो उन सिंबल के बेसिस पर आप समझ जाओ कि ये जो सिंबल है वो किसको रिप्रिजेंट कर रहा है तो यहां पर जो विद्दुध सेल जो यूज किया जाता है विद्दुध परिपत बनाने में तो उसको इस तरीके से रिप्रिजेंट किया जाता है जो भी electricity है वो flow हो पाई और इसके बाद में जो complete जो circuit है complete जो परीपत है वो complete हो पाया switch off की इस्तती में जब switch off होता है तो तारों की जो connectivity है वो हट जाती है और इसकी वज़े से जो electricity flow कर रही थी विद्धूत परीपत में वो रुख जाती है battery जो है उसको इस तरीके से represent किया जाता है और जो सईयोजी तार मतलब जो जो जोडने वाले जो तार है उनको इस तरीके से represent किया जाता है तो ये सबसे important जो terms है उनके जो representation है उन सभी को हमने discuss कर दिया उसके बाद में यहाँ पर battery की बात की गई है देखो ये जो chapter है वो class 7th के according जो है वो basic बाते यहाँ पर जी गई है कि किस तरीके से समझाया जा सकता है 7th class के students को उसके बाद में यहाँ पर battery की बात की गई है कि किस तरीके से जो battery है उनको बनाया जा सकता है फिर उसके बाद में दो विद्दूत परीपत यहां पर शो कर रखे हैं एक विद्दूत परीपत जो यहां पर अगर हम देखें तो तार जो है वो connectivity है अभी हमने symbol देखे थे तो यह bulb को represent कर रहा है यह cell को represent कर रहा है और यह switch on की इस्तती को represent कर रहा है मतलब विद्दूत परीपत जो है उसमें विद्दूत धारा परवाईद हो रही है मतलब बंद विद्दूत परीपत है दूसरा यहां पर एक image और शो कर रखी है यह bulb, यह cell और यह विद्दूत switch off की इस्तती में switch off है मतलब तारो की जो connectivity है वो बंद हो गई है मतलब विद्दूत परीपत जो है वो एक तरीके से खुला विद्दूत परीपत है इसमें विद्दूत धारा परवाईद नहीं हो रही है यह बात आपके समझ में आ गया अब यहां पर बता रखा है कि जो bulb होता है बल्ब आपने घर में भी देखिए कि बल्ब में एक पतला तार होता है जिसे बोला जाता है तंतू अत्वा फिलामेंट यह बल्ब तभी दीप्त होता है जब इससे विद्दूत धारा परवाईद होती है और यदि बल्ब का तंतू या फिलामेंट तूट जाता है प्रवाईत नहीं हो पाई है, यहाँ पर दो इंपोटेंट बाच जो अभी हमने डिस्कस किया कि जब स्विच ओन की सती में होता है, तो बैटरी के धन टर्मिनल से बैटरी के रिन टर्मिनल तक परिपत पूरा होता है, बरिपत को जब बंद कहा जाता है और सारी परिपत में तुरंत विद्दूधारा परवाईत होने लगती है और जब switch off की इस्तथी में होता है तो परीपत अधूरा होता है तब इसे खुला परीपत कहते हैं और इस्तथी में परीपत के किसी विभाग में कोई विद्दूधारा परवाईत नहीं होती है उसका दिप्त जो तार होता है, जो filament होता है, उसको हमें नहीं छोना होता है, क्योंकि यह बहुत ज़्यादा गर्म होता है, इससे आपका हाथ चल सकता है, तो यदि बल्ब का तंटू तूड़ जाए, filament तूड़ जाए, तो क्या तब भी परीपत पूरा होगा, या तब भी ब तारीपत कोई complete हो रहा है और यह जो तार है यहां पर use के जा रहे हैं इन में से विद्दुधारा प्रवाइत हो रही है कुछ समय के बाद में इन तारों को आप टच करके देखें तो आप देखेंगे कि यह तार जो है वो काफी गर्म हो जाते हैं तो इनको क्या बोला जाता ह इसको बोला जाता है विद्दुधारा का तापिय प्रवाव जब किसी तार से कोई विद्दुधारा प्रवाइत होती है तो वह तप्त हो जाता है इसे विद्दुधारा का तापिय प्रवाव कहते हैं समझ में आ गया कि तापिय प्रवाव क्या होता है तो switch को उनकी इस्त तो यहां पर विद्दुधारा का तापिय प्रभाव हमने देख लिया, अब यहां पर बताया क्या है, कि देखो हमारे घर में हम बहुत सारे product यूज करते हैं, हम देखते हैं विद्दुधार जो है वो यूज किया जाता है, तो हम एक time के बाद में देखते हैं, कि इनमें जो तार यूज़ किया जाता है जो कोईल यहां पर यूज़ की जाती है वो कोईल जो है काफी गर्म हो करके कभी तार जो है वापस में तूट जाते हैं और जब तार तूट जाते हैं तो इसकी वज़े से क्या होता है जो विद्दुधारा है वो इसमें परवाहित नहीं हो पाती अब ऐसे तार की विद्दू धारा का वो एक लिमिट तक सेहन कर पाते हैं जादा लिमिट या जादा देर तक जो है उसमें विद्दू धारा को वो सेहन नहीं कर पाते हैं तो यह चीजे या यह तार जो है वो कैसे बने होते हैं उनको क्यों बनाया जाता है तो यहां पर होते वो जलते नहीं है क्यों क्योंकि उनको किसी और काम के लिए बनाया क्या है और यह जो तार जो गर्म होने पर ज्यादा देर तक गर्म होने पर तूट जाते हैं उनको किसी और परपज के थ्रू जो है उनको बनाया होगा तो यहां पर कुछ बेसिक बाते हम समझेंगे कि फ्यूस तार जो है वो क्या होता है तो सबसे पहले तो यह जो विद्धुधारा का ताप्य प्रभाव की किसी तार से विद्धुधारा प्रभाव तो जो है वो गर्म हो जाता है इसको विद्धुधारा का ताप पर फ्लोरेंसेंट टूग लाइट का उप्योग करके कम किया जा सकता है यह प्रदिप्त लेंप्त CFL भी विद्दूत की छती में कमी करते हैं तता इने सामाने बल्ब होल्डर में भी लगाया जा सकता है तता पी बल्ब प्रदिदिप्त न लिकाऊं अथवा CFL को क्रे करने से पहले इन पर भारतिय मानक ब्यूरो के ISI चिन को देखना चाहिए वास्ताव में किसी भी विद्दूत साधित्र का क्रे करने से पहले इस चिन को अवश्य देखना चाहिए ISI चिन न यह सुनिशित करता है कि जो भी प्रोडेक्ट है उसके निर्माण में सुरक्षा संबंदी सभी सर्थों का ध्यान रखा गया है और इससे उर्जा की छती जो है वो नियूंतम होगी तो यह important fact है आपको ध्यान होना चाहिए जब भी आपने घर में कोई product यूज करो तो इन बातों का आपको ध्यान में रखना है अब यहां पर बात किया गया है fuse star की इस तरीके के structure आपने घर में देखी होगी लेकिन अभी जो है इसको replace किया जाने लग गया है जो नए infrastructure के घर बन रहे है उनमें MCB जो है वो use की जाती है कि अगर जितनी जर्रत है उससे ज़्यादा विद्धुदारा प्रवाइत हो रही है या high level की विद्धुदारा प्रवाइत हो गई है तो MCB जो है वो trip हो जाती है आपने सुना भी होगा कि MCB ट्रिप हो गई है फि fuse बनाने में किया जाता है सभी बनों में प्रतेक विद्धुद परिपत में fuse लगाए जाते हैं ताकि विद्धुद परिपत में से प्रवाइत की जा सकने वाली विद्धुदारा की कोई अधिक्तम सीमा होती है जिससे उसमें से सुरक्षा पूर्वक प्रवाइत किया जा स यदि दुरगटना वस विदुधारा का मान इस सुरक्षा सीमा से अधिक हो जाता है तो तार अती तपत हो सकते हैं और आग लग सकती है तो फ्यूस्टार इसलिए लगे होते हैं कि घर में कोई भी नुकसान ना हो जो भी विदुध से रिलेटेड जो भी प्रोडेक्ट है उन पाता है और अभी इसको रिप्लेस कर दिया गया है MCB के थ्रू और MCB जो है वो भी ट्रिप हो जाती है जिससे घर में कोई भी नुकसान देखने को नहीं मिलता है तो फ्यूस्टार जो है वो एक सुरक्षा युक्ती है जो विदुध परिपत की छती अत्वा संभावित अत्यधिक विद्धुधारा परवाइत होने का एक कारण विद्धु तारों में परस्पर सीधा संपर्क हो जाना है तूट फूट तारों के विद्धु तुरोतन के हटने के कारण हो सकता है इससे लगू पतन सोर्च सरकिट हो सकता है अत्यधिक धारा परवाइत होने का ए अब हम देखते हैं विद्दुधारा का चुम्बक्य प्रभाव तो इसमें क्या होता है कि जब भी तारों से विद्दुधारा प्रभाव होती है तो अगर हम वहां पर एक चुम्बक्य युकती रखते हैं तो उसके बारे में बताया जाता है कि ये विद्दुधारा का चुम प्रभाव होता है इसका जो प्रेक्षन है वो क्रिश्चन और स्टेड ने किया था यह पहले व्यक्ति थे जिन्होंने किसी तार से विद्धुधारा प्रवाइत होती है तो उसके पास रखी चुम्बक्य सुई में विक्षेप होता है ओके तो यह दो को क्लास 7 की जो बुक है इसमें जो भी important topic दिये हुए है जब क्लास 11-12 में student जाता है science opt करता है तो physics में यह सारी जो term है जो भी magnetic effect है विद्धुधारा का यह सब पुछ पढ़ा जाता है वहाँ पर जो भी हमने thermal effect पढ़ा जो भी हम पढ़ रहे हैं अभी magnetic effect किसका electricity का यह सारे अलग-अलग chapter होते हैं जो बड़े level पर फिर पढ़ाया जाता है तो जब किसी तार से विद्धुधारा प्रवाइत होती है तो चुमबक की भाति व्यवार करता है इसे विद्धुधारा का चुमबक यह परवाव गोलते हैं समझ में आ गया विद्धुधारा का तापिया प्रवाव देख लिया विद्धुधारा का चुम्बक के परवाव देख लिया अब यहां पर बताये गया है कि कैसे जो है वो विद्धुधारा परवाइद करने पर कुंडली जो है वो चुम्बक की भाती क्या करती है विववार करने लगती है और जो विद्धुधारा का परवाव समाप्त हो जात इस प्रकार की कुंडले को विद्धुत चुंबके कहते हैं अब यहां पर एक्जामपल दिया हुआ है विद्धुत घंटी का तो विद्धुत घंटी जो है वो विद्धुत धारा के चुंबके प्रभाव के अकोडिंग काम करती है तो यहां पर विद्धुत घंटी कैसे काम तो यहां हम समझते हैं, तो इस प्रकिरिया में पत्ती के सिरे से जुड़ा हतोड़ा घंटी से टकराता है, और दवनी उत्पन होती है, परंतु जब विद्दुचुम्बक लोहे की पत्ती को अपनी और खीसता है, तो यह परिपत को भी तोड़ देता है, इसे कुंदली से विद्दुधारा का नी रह पाती है, जब इसमें विद्दुध परिपत जो है, वो कंप्लीट नहीं होता है, तो जब विद्दुध परिपत कंप्लीट नहीं होता है, तो कुंदली चुम्बक नहीं होती है, यह लोहे की पत्ती को अपनी और नहीं कीशती है, लोहे की पत्ती अपनी मूल इस्त तो हमारे जो एक्जाम्स होते हैं उसमें जो भी important products हम use करते हैं उनको लेकर के question पूछ लेते हैं कि ये कौन से प्रभाव के according काम करता है तो आपको ध्यान में रखना है कि विद्धूत गंटी जो है वो विद्धूत दारा के चुम्बक के प्रभाव के according काम करती है तो यहाँ इतापिय प्रभाव गोला जाता है इस प्रभाव के बहुत सारे अनुप्रियोग है मतला उपियोग है कुछ विद्ध पधारतों के बने तारों में से जब विद्धूत उच्छ विद्धूदारा प्रभावाईत होती है तो गर्म होकर के पिगल करके तूड जाते हैं इन का उपयोग विद्दुत फ्यूज बनाने के निर्माण में किया जाता है जो विद्दुत परिपतों को छती अथवा आग से बचाते हैं जब किसी तार से विद्दुत धारा प्रवाइत होती है तो वो चुम्बक की बाती व्यवार करता है इसे विद्दुत धारा का नमबर 14 अगर आप यहां तक आए हैं वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजियो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ओके थैंक यू